बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Zinger Burger. ये बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनेगा और बहुत ही लाजवाब और टेस्टी है। आप मैकडॉनल्ड्स, KFC उसका Burger भूल जाओगे, इतना ही टेस्टी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आइए इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम आ, मसाले को इकट्ठा करेंगे। जैसे हमने एक चम्मच नमक लिया है, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ zeera powder और एक चम्मच सफ़ेद प्याज पाउडर, ऑनियन का पाउडर और एक चम्मच लहसुन का पाउडर, garlic powder. यह रेडीमेड भी मिलता है स्वप्निल का, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। अब इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे सारे स्पाइसेस को। अब थाइस का चिकन लेंगे, उसको हल्का सा फोक से थोड़ा कर देंगे और फ्लैट करेंगे, थोड़ा सा बेलन से उसको फ्लैट कर देंगे ठोक के। अब उसके ऊपर हम Mustard का सॉस लगा देंगे दोनों तरफ। अब उसके ऊपर हम मसाले डाल देंगे और अच्छे से लगा देंगे, दोनों तरफ लगाएंगे अच्छे से मसाला। अब इसे एक से दो घंटे तक merinate होने रखेंगे। जब तक ये merinate हो रहा है तब तक हम इसके सॉस बना लेंगे। हम तीन चम्मच tomato ketchup डालेंगे, ये हम Burger का सॉस बना रहे। एक चम्मच Red Chilly Sauce, एक चम्मच Mustard sauce और दो से तीन चम्मच Mayonese. इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये हमारा Burger का सॉस रेडी हो गया है। साथ ही साथ हम फ्लावर भी बना लेंगे, जिसे हम कोटिंग करेंगे हमारे Burger को, हमारे चिकन के थाइस को। इसमें हमने दो कप मैदा लिया है, एक कप अरारोट आटा लिया है, एक चम्मच काली मिरी पाउडर डालेंगे, सफ़ेद अगर काली मिरी है तो सफ़ेद डाल दीजिएगा, और एक चम्मच नमक। हमेशा दो कप अगर मैदा है तो एक ही कप अरारोट आटा डालिएगा। अब हमारे थाइस को सबसे पहले हम कोट करेंगे आटे में। इसे अच्छे से अंदर तक पूरा अच्छे से कोट करेंगे और फिर झाड़ देंगे सारे एक्सेस। अब इसे बर्फ़ वाले ठंडे पानी में डिप करेंगे और दोबारा हम आटे में कोट कर देंगे। सारे एक्सेस झाड़ लेंगे और इसे डीप फ्राई करेंगे। हमें एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम में करेंगे। एक से दो मिनट हम हाई फ्लेम में रखेंगे, उसके बाद हम स्लो फ्लेम पे करेंगे और दोनों तरफ से लाल होने देंगे।
स्लो इसलिए करेंगे ताकि हमारा चिकन अंदर से पक जाए, वरना अंदर से कच्चा रह जाएगा। ये जो हमने चिकन का पीस लिया है, ये थाई का है, ब्रेस्ट का नहीं है। थाई का चिकन का पीस हम लेंगे boneless करके, ताकि हमारा थाइस का जो चिकन होता है वो बहुत ही सॉफ्ट और स्क्यूज़ी रहता है। ये देखिए दोनों तरफ से अच्छा लाल हो गया, गोल्डन ब्राउन हो गया। अब इसे हम निकाल लेंगे, अच्छे से छान लेंगे। चलिए अभी हम बटर लगा के हमारे बंस जो है Burger के, उसको अच्छे दोनों तरफ से लाल कर देंगे। बटर में कंजूसी नहीं करेंगे, अच्छे से लगाएंगे ताकि हमारा बंस जो है बहुत ही टेस्टी लगे, दोनों तरफ से मस्त लाल हो जाए। अब दूसरी तरफ से भी हम लाल कर देंगे। हमारी Burger की सारी तैयारी प्रिपरेशन रेडी हो गई है। आइए इसको असेंबल करेंगे। ये हमने बेस लिया है, उसमें हम अपने Sauces डालेंगे जो हमने बनाया है Burger का। अब इसके ऊपर हम चेडर चीज़ डालेंगे और उसके ऊपर हम थाई का चिकन डालेंगे। अब हम लेटस डाल के थोड़ा डेकोरेट करेंगे और उसके ऊपर एक और चीज़ डालेंगे और दूसरे ऊपर वाले बन में भी सॉस डाल के उसे बंद कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा Zinger burger रेडी हो गया है। ये बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान तरीके से बनता है और बहुत ही कम Ingredients में बनता है और बहुत ही लाजवाब बनता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।